हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत इस नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं ऑनलाइन दाखिल ख़ारिज कैसे करते हैं। जैसे कि आप सबको पता है कि आज से ऑनलाइन दाखिल ख़ारिज जो है ऑनलाइन शुरू हो चुका है। तो मेरे पास यहाँ पे देख सकते हैं एक दस्तावेज है जिसका मैं ऑनलाइन दाखिल ख़ारिज करके दिखाऊंगा। अभी मैं ले चलूंगा आपको कंप्यूटर स्क्रीन पे और वहां पे स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के साथ बताऊंगा कि कैसे आप ऑनलाइन दाखिल ख़ारिज के लिए आवेदन करेंगे। पूरा सिंपल प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूं, ईजी मेथड, बिल्कुल आसान तरीका, ताकि आपको अच्छे से समझ में आए डेसिमल कैसे निकालते हैं, कैसे पीडीएफ कन्वर्ट करेंगे, मतलब पूरा जानकारी वहां पे आपको मैं कंप्यूटर स्क्रीन पे बताऊंगा। तो इसी के बारे में हम वीडियो आपको बताने वाले हैं, क्योंकि ये मैं लॉकडाउन के बाद पहली बार यहाँ पे दाखिल ख़ारिज के लिए आवेदन कर रहा हूं, क्योंकि इधर दुकान भी बंद थी और कल एक कस्टमर यहाँ पे मेरे को ला के दिया कि सर इसका दाखिल ख़ारिज आवेदन करना है, तो मैं आपको सोचा कि एक लाइव वीडियो भी बना दूं। तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे, और उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस लाल वाले बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और इस बेल नोटिफिकेशन को भी दबा लीजिएगा ताकि मैं जो भी इस तरह का वीडियो लाऊं सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आप क्या कीजिएगा, इस ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाइएगा Bihar Bhumi dot Bihar dot G O V dot in. ये बिहार राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट है जहां से आपको ऑनलाइन दाखिल ख़ारिज आवेदन करना है। इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आप इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। अब आपको यहाँ पे नीचे में दिख जाएगा ऑनलाइन दाखिल ख़ारिज आवेदन, ये यहाँ पे एक ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपसे यहाँ पे ईमेल आईडी और यहाँ पे पासवर्ड पूछेगा और कैप्चा कोड भर के यहाँ पे लॉगिन करना है। अगर आपके पास ईमेल आईडी, पासवर्ड और एक कैप्चा कोड है तो आप डायरेक्टली क्या करेंगे, आप भर के लॉगिन कर लेंगे। अगर आपके पास नहीं है तो क्या करेंगे, आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन का एक ऑप्शन दिखेगा, इस पर आप रजिस्ट्रेशन करके एक आप पासवर्ड क्रिएट कर लेंगे, यानी एक रजिस्ट्रेशन अपना यूजर रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आपको भी एक यूजर आईडी पासवर्ड मिल जाएगा और आप आसानी से लॉगिन कर सकते हैं। हालांकि मैंने ऑलरेडी पहले से इस पर वीडियो बना रखा है और इसमें मैंने बताया है कि कैसे आप नया यूजर रजिस्ट्रेशन करेंगे। अगर आप वो वाली वीडियो नहीं देखें तो मैं आई बटन में दे दूंगा कैसे नया रजिस्ट्रेशन करते हैं, वो वाली देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली आपको लॉगिन करता हूं और लॉगिन करके आगे का प्रोसेस दिखाता हूं। देख सकते हैं फ्रेंड्स, रजिस्ट्रेशन बहुत ही आसान है, आप आसानी से इसे कर पाएंगे। चलिए मैं यहाँ पे डायरेक्टली लॉगिन करता हूं। मैं यहाँ पे लॉगिन करने के बाद से आपको मैं दिखाता हूं कैसे आपको ऑनलाइन दाखिल ख़ारिज करना है। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे ईमेल आईडी और पासवर्ड, ये कैप्चा कोड मैंने फिलअप कर लिया। अब मैं यहाँ पे करता हूँ लॉगिन। जैसे मैं यहाँ पे लॉगिन वाले बटन पे क्लिक करूंगा तो इस प्रकार से एक डिटेल्स खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपका यूजर का डिटेल्स खुलेगा, आपका नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, मतलब सारी जानकारी आपका यहाँ पे दिखाएगी। उसके बाद से आप क्या करेंगे, नीचे आएंगे डायरेक्टली और नीचे आने के बाद से आप यहाँ पे सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट चूज करना है। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए डिस्ट्रिक्ट क्या है, आपको अपना निवास स्थान नहीं चूज करना है, यहाँ पे जहां जमीन है उसका यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट चूज करेंगे। सपोज आप पटना से बिलोंग करते हैं और जमीन खरीदे हैं गोपालगंज, और गोपालगंज में दाखिल ख़ारिज के लिए आवेदन देंगे तो आप यहां करेंगे गोपालगंज ही चूज करेंगे। और गोपालगंज में जिस सर्कल में ये जमीन है आपका, जहां जमीन खरीदारी की है, उसका यहाँ पे नाम चूज कर लेंगे, मतलब ब्लॉक का नाम चूज कर लेंगे। उसके बाद से यहाँ पे देख सकते हैं अप्लाई न्यू म्यूटेशन का यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा है, इस पे आपको सिंपली सा क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से खुल के आएगा। अब आपको यहाँ पे सिलेक्ट म्यूटेशन टाइप, यहाँ पे आपको ऑन एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे फॉर्म खुल के आ जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, मैंने जो आपको दस्तावेज दिखा रहा था हाथों में, उसका मैंने यहाँ पे देख सकते हैं स्कैन किया हुआ है। अभी मैं आपको पीडीएफ भी कन्वर्ट करके दिखाऊंगा। ये देख सकते हैं आपके पास दस्तावेज होना चाहिए और इसी में पूरी जानकारी लिखी रहती है। देख सकते हैं ये दस्तावेज है, आप आसानी से यहाँ पे देख पा रहे होंगे, जो कि यहाँ पे मैंने इसे स्कैन करके रखा हुआ है। जो दस्तावेज है फ्रेंड्स, उसके पहले पेज पे जहां पे स्टंप आपको एक हजार का दिखेगा, यहाँ पे आपको दिख जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं पहला, यहाँ पे देख सकते हैं बेचने वाला का नाम रहता है, ऊपर में ही बेचने वाला का नाम रहता है, उसके नीचे वाले में खरीदने वाला का नाम रहता है। और खरीदने वाला का पूरा जानकारी यहाँ पे लिखी रहती है कि मतलब कौन खरीदा है, उसका घर कहाँ है, उसका मोबाइल नंबर क्या है, पूरी जानकारी यहाँ पे लिखी रहती है। और बेचने वाला का यहाँ पे ऊपर में डिटेल्स रहता है। मोस्टली केस में यही होता है, यहाँ पे आपको देखने की आवश्यकता है। उसके बाद से यहाँ पे आपको दस्तावेज की संख्या रहती है, कब यहाँ पे रजिस्ट्रेशन हुआ है, किस ऑफिस से रजिस्ट्रेशन हुआ है, ये जानकारी आपको यहाँ पे मिल जाती है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये दस्तावेज जो होता है पांच पेज, छह पेज, सात पेज का होता है। तो इसको आसानी से डाटा निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं इस प्रकार से एक एप्लीकेशन फॉर्म जो है फिलअप कर लेते हैं। इससे ये हमें फायदा होता है कि हम आसानी से इसी पेज को देखकर फटाफट जो है ऑनलाइन दाखिल खारिज कर लेते हैं। इससे हमें ये फायदा होता है। देख सकते हैं यहाँ पे ये फॉर्मेट है एक, ये फॉर्मेट हमने ऑलरेडी तैयार किया हुआ है। इसका पीडीएफ मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप आसानी से पीडीएफ का प्रिंट आउट करके आसानी से अपने पास रख सकते हैं। अगर आपके पास साइबर कैफे है तो क्या करेंगे, सबसे पहले आप यहाँ पे पूरी जानकारी भरेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे भी खाता खेसरा का डिटेल्स यहाँ पे दिया हुआ है। मतलब दस्तावेज को देखते हुए आप इस फॉर्मेट को फिलअप करके आसानी से बहुत ही तेजी से, मतलब ज्यादा आसान तरीके से आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, मतलब दाखिल खारिज को आवेदन कर सकते हैं। तो मेरे पास यहाँ पे ऑलरेडी फिलअप किया हुआ है, तो मैं इसी को देखते हुए यहाँ पे फॉर्म को फिलअप करूंगा। तो चलिए मैं यहाँ पे डिटेल्स सारी जानकारी भर लेता हूं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको यहाँ पे अप्लीकेंट नेम भरना है, मतलब किसके नाम से आप आवेदन देना चाहते हैं। तो जो यहाँ पे खरीदारी किया है उसी का नाम यहाँ पे डालते हैं। मोस्टली केस में उसके पति या पिता का नाम, उसके बाद यहाँ पे उसका रिलेशन क्या है, फादर हस्बैंड कौन है, उसके बाद से कौन सा ईयर है, तो ईयर ऑटोमेटिक एक ही आएगा, आपको चूज कर लेना है उसमें से। उसके बाद से यहाँ पे उसका एड्रेस क्या है, मतलब उसका प्रेजेंट एड्रेस क्या है, आपको ये उसका पर्सनल विवरण देना है। अगर वो पटना का बंदा है और जमीन खरीदा है गोपालगंज में, तो पटना का यहाँ पे एड्रेस लिखेंगे, मतलब वो जो बंदा है यहाँ पे पटना से बिलोंग करता है, उसका मतलब प्रेजेंट एड्रेस कहाँ है, ये जानकारी उसको यहाँ पे भरनी है। तो चलिए मैं यहाँ पे फटाफट इसकी जानकारी भर के और उसके बाद से देखिए लास्ट में यहाँ पे म्यूटेशन टाइप आपको बताना है। मतलब यहाँ पे देख सकते हैं गिफ्ट है कि सेल परचेज है, एक्सचेंज किया है, पार्टीशन है, किस प्रकार का वो जमीन है, आपको यहाँ पे बताना है। तो अगर सेल परचेज है मतलब खरीद बिक्री की गई है तो आप यहाँ पे चूज करेंगे और उसके बाद से यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट वाले बटन पे आपको क्लिक करना है। तो चलिए मैं इसे फिलअप करके और सेव एंड नेक्स्ट वाले बटन पे आपको क्लिक करके आगे का प्रोसेस में दिखाता हूं। ये वाला फॉर्म फिलअप करना बहुत ही आसान है, आप आसानी से इसे फिलअप कर सकते हैं। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे जो भी इंफॉर्मेशन थी मैंने यहाँ पे फिलअप कर लिया है। देखिए यहाँ पे एक सेम एज प्रेजेंट एड्रेस की ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है। जब यहाँ पे ये जानकारी भर लेंगे विलेज एड्रेस या डिस्ट्रिक्ट, तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो सेम सेम जानकारी यहाँ पे फिलअप हो जाएगी। अगर अलग एड्रेस है तो यहाँ पे आप अलग एड्रेस भी चेंज कर सकते हैं। अब आपको सेव एज ड्राफ्ट पे और नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात यही होती है कि आपको यहाँ पे सभी जानकारी अच्छे से फिलअप करना होता है। देखिए यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स टाइप मतलब किस प्रकार का डॉक्यूमेंट्स है, तो रजिस्ट्री डीड यहाँ पे ऑलरेडी चूजन है। अब यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स नंबर पूछ रहा है, तो डॉक्यूमेंट्स नंबर में आप यहाँ पे दस्तावेज की संख्या भरेंगे। तो पहले ही पेज पे आपको देख सकते हैं यहाँ पे दस्तावेज की संख्या मिल जाती है। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं ये पहला पेज है और यहाँ पे आपको डीड नंबर दिखेगा। ये देखिए यहाँ पे डीड नंबर यहाँ पे लिखा हुआ है 25, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे 25 यहाँ पे फिलअप कर लेंगे। अब ये पूछ रहा है किस दिन रजिस्ट्री हुआ है, तो यहाँ पे कैलेंडर खुल के आ जाएगा और इसी पे आपको दिख जाएगा पहले ही पेज पे 4 जनवरी 2020 को यहाँ पे रजिस्ट्री हुआ है और रजिस्ट्री का ऑफिस जो यहाँ पे देख सकते हैं बिहार मीरगंज में है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, 4 जनवरी 2020 में इसे फिलअप कर लेता हूँ। तो इस प्रकार से आप कैलेंडर खोल के और आसानी से आप जो जिस दिन यहाँ पे रजिस्ट्रेशन हुआ है जमीन का उसका यहाँ पे डिटेल्स फिलअप कर लेंगे। अब यहाँ पे फ्रेंड्स अमाउंट पूछ रहा है कि कितना अमाउंट में आपने जमीन लिया है, तो ये अमाउंट आपको देखने के लिए थोड़ा सा आपको पलटना पड़ेगा अगला पेज। तो अगला पेज जब आप पलटेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाता है कि आपने कितना रुपए में इसको लिया हुआ था। देखिए यहाँ पे मूल्य यहाँ पे लिखा हुआ है एक लाख सत्तर हजार रुपए। तो देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है साफ साफ, और इसकी को आपको फिलअप करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही आसान है। यहाँ पे एक लाख सत्तर हजार लिखा हुआ है कि इतने रुपए में ये जो जमीन है खरीदारी की गई है। तो मैं यहाँ पे एक लाख सत्तर हजार रुपये आसानी से फिलअप कर लेता हूँ। उसके बाद से जो मैंने बताया ऑफिस, तो ऑफिस यहाँ पे मीरगंज है, तो मैं यहाँ पे मीरगंज फिलअप कर लूँगा। और उसके बाद से यहाँ पे बोल रहा है कि डिस्ट्रिक्ट तो ऑलरेडी डिस्ट्रिक्ट चूजन है, तो आप यहाँ पे इसे छोड़ देंगे। उसके बाद से देखिए होता क्या है मोस्टली केस में कि अगर आपके पास और भी यहाँ पे डीड नंबर है तो आप यहाँ पे ऐड मोर करके और भी यहाँ पे डीड नंबर जोड़ सकते हैं। तो मोस्टली केस में यहाँ पे होता क्या है कि एक ही डीड नंबर होता है, तो आप इसे आगे बढ़ सकते हैं। अगर आपके पास और है इस दस्तावेज पे तो आप यहाँ पे ऐड मोर का ऑप्शन दिखेगा, आप यहाँ पे एक और भी ऐड कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करता हूँ। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो अब आपको यहाँ पे बायर डिटेल्स का फिलअप करना, मतलब यहाँ पे जो खरीदने वाला बंदा है उसका नाम, यहाँ पे उसका नाम लिखेंगे, उसके गार्जियन का नाम लिखेंगे, या उसका रिलेशन क्या है उन दोनों के बीच, ये आपको बताना है। उसके बाद से यहाँ पे कास्ट उसका क्या है, अगर फ्रेंड्स इसमें से कास्ट आप नहीं ढूंढ पाते हैं तो आप यहाँ पे एन ए सिंपल चूज कर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। यहाँ पे जेंडर चूज करेंगे, पुरुष महिला, उसका मोबाइल नंबर और उसका यहाँ पे एड्रेस आपको लिखना है। लिखने के बाद से यहाँ पे आपको आगे वाले यहाँ पे देख सकते हैं सेव एंड नेक्स्ट वाले पे क्लिक करना है। अगर इसमें दो लोग खरीदारी करने वाले व्यक्ति हैं या तीन लोग हैं तो यहाँ पे ऐड मोर का ऑप्शन दिखेगा, आप यहाँ पे तीनों लोगों का आपको बारी बारी से नाम ऐड करना अति आवश्यक है। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, उनका भी डिटेल्स फिलअप कर सकते हैं। अगर इस जमीन को खरीदने वाले तीन लोग हैं तो उस केस में, अगर एक लोग हैं तो आप इसे छोड़ देंगे। देखिए आपके दस्तावेज जो है ना उसी के फर्स्ट पेज पे ही आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है कि कौन इसकी खरीदारी किया हुआ है, यहीं पे आपको दिख जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए यहीं पे ये दिखा हुआ है कि कौन इसकी खरीदारी किया है और इसमें यहाँ पे एक ही लोग हैं। अगर इसमें दो तीन लोग रहते हैं तो वह वह करके यहाँ पे लिखा रहता है, आपको थोड़ा सा पढ़ने का अंदाजा करना पड़ेगा। तो चलिए मैं इसे फिलअप करके और यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट वाले पे क्लिक करता हूँ। तो फ्रेंड्स मैंने जो भी आपको जानकारी बताई मैंने यहाँ पे फिलअप कर लिया। अब मैं यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट वाले पे क्लिक करता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे करूंगा उसके बाद आपको सेलर का डिटेल्स भरना है, मतलब कौन बेचा इस जमीन को। तो यहाँ पे आपको पहले ही पेज पे दिख जाएगा, ऊपर में रहता है ये जानकारी कि यहाँ पे देख सकते हैं मोकिरानामा शेख यहाँ पे जाहिद आलम इस चीज को बेच रहे हैं, मतलब इस खेत को बेच रहे हैं। तो इसकी जानकारी आपको इसमें भरना है। तो उसी प्रकार से सेम यहाँ पे आपको भर लेना है, जो एड्रेस है उनका, उनका मोबाइल नंबर, कौन से कास्ट है यहाँ पे आपको चूज करना है। अगर नहीं मिला तो एनए पे क्लिक कर देंगे। तो सही जानकारी यहाँ पे उसी का यहाँ पे भर लेंगे जो यहाँ पे बेच रहा है। अगर सेलर वाले भी दो तीन लोग हैं तो यहाँ पे ऐड का मोर ऑप्शन है, आपको यहाँ पे ऐड मोर करके उनकी भी जानकारी यहाँ पे आपको भरनी पड़ेगी। तो फ्रेंड्स मैंने भी इसको फिलअप कर लिया। अब मैं यहाँ पे डायरेक्टली करता हूँ save as and draft and next, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो अब आपको यहाँ पे थोड़ा सा अच्छे से फिलअप करना है। यहाँ पे आपको जो जमीन आपने खरीदा हुआ है उसकी जानकारी यहाँ पे भरना है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे हल्का चूज करेंगे। हल्का का मतलब जो यहाँ पे देख सकते हैं पंचायत आप बोल सकते हैं। तो यहाँ पे कौन सा पंचायत में वो जमीन है आपको यहाँ पे चूज करना है। तो इसकी जानकारी के लिए फ्रेंड्स आप जो दस्तावेज यहाँ पे ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको जो लास्ट वाला पेज होता है इस प्रकार से ये आपको दिखने को मिलेगा। इसमें आपको चौहद्दी पूरी जानकारी रहती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर में ही मौजा का नाम, थाना का नाम यहाँ पे लिखा हुआ है। तो आपको यहाँ पे ये जानकारी आपको फिलअप करनी है। तो इसी को देखते हुए आप क्या करेंगे, यहाँ पे जानकारी को फिलअप करेंगे और उसके बाद से खाता नंबर क्या है, प्लॉट नंबर क्या है, उसके बाद से कितना जमीन है, तो इसको आप छोड़ सकते हैं। ये एकड़ में मांग रहा है, इसको आप छोड़ दीजिएगा। और डेसिमल में यहाँ पे आपको भरना है कि कितना डेसिमल का जमीन है यहाँ पे लिखना है। उसके बाद से चौहद्दी क्या है, नॉर्थ में कौन है, साउथ में कौन है, ईस्ट में कौन है और वेस्ट में कौन है, इसकी जानकारी आपको भरनी पड़ती है। उसके बाद से देखिए इसी पे आपको सारी जानकारी, खाता नंबर, सर्वे नंबर, कितना रकम है, तो देख सकते हैं चार कट्ठा पौने चौदह धूर, इसको आप डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो फ्रेंड जो एक कट्ठा जमीन होता है उसमें आपको थ्री दशमलव सेवन डेसिमल जमीन होता है। अगर यहाँ पे आपको दिख जाएगा, जब आप पीछे पलटेंगे इस पेज को तो यहीं पे आपको दिखाएगा। देखिए ये सारी जानकारी इसी दस्तावेज पे रहती है, इसी को देख के आपको भरना है। देखिए यहाँ पे भी लिखा हुआ है संपत्ति कितना है, तो यहाँ पे देख सकते हैं सत्रह दशमलव चार आठ चार डिसमिल, यानी दो यहाँ पे बताया गया है कि पौने चार कट्ठा चौदह धूर जो यहाँ पे जमीन है इसको आप यहाँ पे डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो यहाँ पे सत्रह दशमलव चार आठ चार डिसमिल, मतलब इसी दस्तावेज पे आपको देखने को मिल जाएगा कि डेसिमल में कितना जमीन है। अगर डेसिमल में नहीं दिखाता है तो आप यहाँ पे चार कट्ठा पौने चौदह धूर को आप कन्वर्ट करेंगे डेसिमल में तो आपको आसानी से डेसिमल में निकल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे उसकी जानकारी आपको भर लेनी है कि कितना डेसिमल है, ये आप यहाँ पे भरेंगे। बहुत ही सिंपल है, एट फोर। उसके बाद से यहाँ पे नॉर्थ साउथ मैंने बता दिया कैसे भरेंगे, आपको यहाँ पे इसी पे दिख जाएगा। ये जो लास्ट में जो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे ये जानकारी आपको यहाँ पे भरनी है। देख सकते हैं पश्चिम में कौन है, उसके बाद से उत्तर में कौन है, पूरब में कौन है और यहाँ पे दक्षिण में कौन है। जैसे जैसे यहाँ पे लिखा है ये जानकारी आप यहाँ पे आसानी से भरेंगे। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे दस्तावेज की मदद से मैंने यहाँ पे सारी जानकारी को फिलअप कर लिया है। आपको एक खास ध्यान यही देना है कि जब आप यहाँ पे ये थाना मौजा नंबर भरेंगे तो यहाँ पे दो सौ चौहत्तर जो दिख रहा है इसको आपको यहाँ पे मैच करना चाहिए। देख सकते हैं यहाँ पे थाना नंबर दो सौ चौहत्तर ये मैच कर जाएगा तो आप समझ लीजिए आप सही से फॉर्म को फिलअप किए हुए हैं, जो भी यहाँ पे जमीन है इसकी जानकारी। तो आप इसी को देखते हुए आप यहाँ पे ये जानकारी भर लेंगे। अगर इसमें और भी खाता खेसरा नंबर होता है तो आप यहाँ पे ऐड मोर का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आप क्लिक करके खाता खेसरा नंबर यहाँ पे प्लॉट नंबर डाल के और यहाँ पे उसकी डिसमिल कितनी है, ये कितने लोग हैं यहाँ पे साउथ ईस्ट नॉर्थ में, उसकी जानकारी आप यहाँ पे फिलअप करेंगे। बहुत से केस में क्या होता है तीन चार यहाँ पे चौहद्दी होता है तो उसकी जानकारी आपको यहाँ पे ऐड मोर का ऑप्शन दिखेगा, इस पे क्लिक कर करके आपको यहाँ पे ऐड करना होता है। उसके बाद से यहाँ पे save as a draft and next वाले पे क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स इसी प्रकार से आपको फिलअप करना है। तो चलिए मैं यहाँ पे save as a next and draft पे क्लिक करता हूँ। जिसे मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा, अब यहाँ पे जो आपने दस्तावेज देख देख के भर रहे थे उसी को आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है। और यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स ये पीडीएफ फाइल में होना चाहिए और इसको आपको अपलोड करना है यहाँ पे। तो चलिए मैं जो मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है, ये जो डॉक्यूमेंट्स मैंने यहाँ पे स्कैन किया हुआ है, इसको मैं क्या करूंगा, यहाँ पे स्कैन किया हुआ फाइल को पीडीएफ में कन्वर्ट करूंगा। तो पीडीएफ में कन्वर्ट करने के लिए आपको क्या करना होगा, लिखना होगा ऑनलाइन पीडीएफ, यहाँ पे देख सकते हैं पीडीएफ कन्वर्टर, देख सकते हैं यहाँ पे ऑनलाइन पीडीएफ कन्वर्टर आप गूगल पे टाइप करेंगे तो यहाँ पे इस प्रकार से एक आएगा website online to PDF dot com, इसको आपको ओपन कीजिएगा। यहाँ पे जैसे आप ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपसे पूछेगा जो फाइल है आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक एक करके यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं एक एक करके यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे इसी प्रकार से, और उसके बाद से क्या करेंगे उसको कन्वर्ट वाले पे क्लिक करेंगे तो आसानी से ये फाइल जो है पीडीएफ में कन्वर्ट हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, इसी प्रकार से आपको भी करना है। तो देख सकते हैं मैं यहाँ पे सभी फाइल को यहाँ पे चूज कर लिया हूँ वन बाई वन करके, और मैं यहाँ पे कन्वर्ट पे क्लिक करूंगा तो इस प्रकार से प्रोसेसिंग होना शुरू हो जाएगा और ये आसानी से जो है पीडीएफ फाइल में कन्वर्ट हो जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड भी हो गया, यहाँ पे देख सकते हैं ये डाउनलोड हो गया। अब इसी को हमें क्या करना है, इस फाइल को मतलब यहाँ पे मैं ओपन करके आपको एक बार दिखाता हूँ। इसी को यहाँ पे क्या करेंगे, चूज करेंगे और चूज करने के बाद से हम इसे अपलोड करेंगे। तो फ्रेंड्स हम यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो मैंने फाइल कन्वर्ट किया पीडीएफ को, उसको हम यहाँ पे क्या करेंगे, अपलोड करेंगे। तो देख सकते हैं मैं यहाँ पे सर्च कर रहा हूँ वो फाइल को और यहाँ पे ये है फाइल वो, और यहाँ पे मैंने चूज कर लिया। उसके बाद से आपको यहाँ पे सेव वाले पे क्लिक करना है इस कैप्चा कोड को भर के। जैसे यहाँ पे सेव वाले पे क्लिक करेंगे तो आप आसानी से यहाँ पे आपको रिसीव जनरेट हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे प्रिंट का ऑप्शन आ गया, यानी ये 100% सक्सेसफुली जो है ऑनलाइन दाखिल खारिज हो गया है। अब यहाँ पे क्या होगा कि आपको इसे प्रिंट आउट कर लेना है। यहाँ पे प्रिंट रिसिप्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक पीडीएफ यहाँ पे खुल के आ जाएगा, आपको इसे प्रिंट आउट कर लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स होता क्या मोस्टली केस में यहाँ पे जो कर्मचारी हैं उनको थोड़ा सा आपको ले जाकर देना पड़ेगा, तब जाके वो आपको आगे प्रोसेस करते हैं। हालांकि ये जो दस्तावेज जो आपने आवेदन किया ये कर्मचारी के पास चला जाता है। अब कर्मचारी से वेरीफाई करेगा, कर्मचारी के बाद से फ्रेंड्स ये सीआई के पास जाता है, सीआई जैसे वेरीफाई कर लेता है उसके बाद से ये सीओ के पास जाता है और सीओ जैसे ही यहाँ पे वेरीफाई कर लेता है तो आपको यहाँ पे 100% सक्सेसफुली जो है dakhil kharij हो जाती है और उसके एक रसीद निकल जाता है। तो इसी तरह से आपको dakhil kharij के लिए आवेदन करना है। अगर आप बोलेंगे तो मैं इसके आगे का प्रोसेस में लेकर आऊंगा कि कैसे कैसे वेरिफिकेशन होता है, क्या है, तो इसी का आपको प्रिंट करना है। एक और यहाँ पे पीडीएफ आपको दिख जाएगा, व्यू डिटेल्स पर क्लिक करेंगे तो जो जो आपने फिलअप किया हुआ है उसकी भी यहाँ पे जानकारी आपको डाउनलोड हो जाती है और यहाँ पे इस प्रकार से ये दिखाता है, तो इसको भी आप प्रिंट आउट कर सकते हैं। इसी प्रकार से फ्रेंड्स आपको dakhil kharij के लिए आवेदन करना है। अगर आपका कोई कमेंट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।